खालसा और जालसा के निर्देश के आलोप में राष्ट्रिय लोका अदालत का आयोजन गढ़वा वैवहार नया याले में किया गया इसमें अपेक्षा से अधिक लोगों की उपस्थिती बनी करीब 1400 मामले को नोटिस निर्गत किया गया था जिसमें आज भीड को देखकर अधिकाव से नोटिस इटिगी तक पुछाये गये दो बजी तक भारती स्टेट बैंक आफ इंडिया जो सेटल करके किये थे उसमें 38 लाख रुपे का सेटलमेंट किया गया जिसमें 31 लाख 40 हजार रुपे रिकवरी किया गया आज माननीय नालसा और माननीय जहलसा के दिशा निर्देश के आलोग में आज राष्टी लोग का जालत का योजन गढ़वा ब्योहार नेले परिसर में किया जा रहा है और इसमें आप एकछा से अधिक लोगों की उपस्थिती बड़ी हर्च का भी से है और हम लोगों ने करीब करीब 14 मामलों में नोटिस निर्गत किया था जिसमें आज भीड को देखके लगता है कि अधिकान से नोटिस लिटिगेंट तक पहुँचा है और नियाले में दिख के ऐसा लगता है भीड को कि अधिक सधिक मामलों का निस्तारण हम लोग करेंगे और चुकि जैसा आप जानते हैं कि लोग अधालत में निस्तारीत मामलों का अपील नहीं होता वो यहीं समाप्त हो जाता है और जो एवाड बनता है उससे दोनों पप्च खुस भी राते हैं और लोग अधालत का मूल उद्जिस भी यही है कि जितने भी समनिय मामले हैं उनका निस्तारण तेजी से किया जाए ताकि जो लंबीत मामले हैं उनकी संख्या में तीजी से कमी आए गरवा, पलामो और लाते हार जिला की ताजा तरीन खबरों के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाएं